नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर विश्रुति शर्मा और आज हम ankylosing spondylitis और HLA-B27 की डाइट चार्ट के बारे में बात करना चाहेंगे। ये डाइट चार्ट वही है जो हम अपने पेशेंट्स को देते हैं जब हम उनका ट्रीटमेंट प्लान स्टार्ट करते हैं। पहले हम जानेंगे कि आपको क्या खाना चाहिए, फिर हम बात करेंगे कि आपको क्या नहीं खाना चाहिए। तो आपको क्या खाना चाहिए, आप क्या खा सकते हैं ड्यूरिंग आवर ट्रीटमेंट प्लान। आप हरी पत्तेदार सब्जियां खा सकते हैं, आप मूंग की दाल और मूंग की खिचड़ी खा सकते हैं, सारे दूध से बने हुए प्रोडक्ट्स खा सकते हैं, आप गेहूं की रोटी, मल्टीग्रेन रोटी, बाजरे की रोटी खा सकते हैं, आप सारे तरह के फ्रूट्स खा सकते हैं बशर्ते वो खट्टे ना हों। ताज़ा दही, ताज़ा छाछ पी सकते हैं और नॉन वेजिटेरियन के लिए आप फ़िश, चिकन और एग वाइट खा सकते हैं। अब एक स्पेशल नुस्खा बताती हूँ। सुबह छः बजे आधा ग्लास गर्म पानी में एक चुटकी हल्दी और एक चुटकी काली मिर्च मिला के पिएं, इससे आपके पेट में काफ़ी हेल्प मिलेगी। अब हम बात करते हैं कि आपको क्या नहीं खाना चाहिए। आपको धूम धूम्रपान नहीं करना चाहिए, शराब नहीं पीना चाहिए, तली भुनी चीज़ें नहीं खानी चाहिए, तीखा मसालेदार खाना नहीं खाना चाहिए, बासी खाना नहीं खाना चाहिए। सब्जियों में आपको आलू, बैंगन नहीं खाना है, दालों में चने की दाल, उड़द की दाल नहीं खानी है, कच्चा केला विशेष रूप से आप ध्यान रखिए कि नहीं खाएं। और आप अगर नॉन वेजिटेरियन हैं तो आप बकरे का मांस, भैंसे का मांस और एग एग योक जो होता है वो ना खाएं। अगर आपको ऐसी वीडियोस और चाहिए तो आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। और अगर आपको हमारे ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, अगर आप HLA-B27 positive हैं या ankylosing spondylitis आपको है, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं स्क्रीन पे दिए हुए नंबर से। Thank you, आपका दिन शुभ हो।